हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं स्टैटिक्स का एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 14.1 का क्वेश्चन नंबर 7 है। इस video में अंत तक बने रहिएगा, आपको बहुत ही मजा आएगा और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। video को स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 है, to find out the concentration of SO2 in the air in part per millions. ये यूनिट होती है, इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं ppm। That data was collected for 30 localities in a certain city and is presented below, जो कि आपको नीचे दिया गया है कि क्या-क्या डाटा कैलकुलेट किया गया है। ये है हमारा concentration of SO2 in ppm, जैसे कि 0.002, 0.04, 0.042, 0.08, 0.08 to 0.12, 0.12 to 0.16, 0.16 to 0.20, 0.20 to 0.24। Frequency में दिया गया है 499242, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमें दिया गया है बेसिकली क्लास टेंथ की एनसीईआरटी के स्टैटिक्स चैप्टर में एक्सरसाइज 14.1 में मिल जाएगी, आप वहां से राइट कर सकते हो। मैं इसे पहले मिटा देता हूं, फिर ये वाला और ये वाला डाटा राइट करके फिर वापस आता हूं, ठीक है। आप कहीं मत जाइएगा, मैं बस इसके जस्ट बाद ही मिलूंगा। तो दोस्तों हमने टेबल बना लिया है जो क्वेश्चन में दिया था। क्वेश्चन में ये क्लास इंटरवल दिया था और ये फ्रीक्वेंसी दिया था, इसका टेबल हमने बना लिया। बाकी का टेबल खाली है, आपके सामने बनाएंगे, ठीक है। तो चलिए फिर बनाते हैं यहाँ पे। देखो सबसे पहले हमें एक्स आई फिल करना होता है। एक्स आई मीन्स होता है क्लास मार्क, ठीक है। तो क्लास मार्क का पहले मैं फार्मूला बताता हूँ आपको। क्लास मार्क जिसको हम एक्स आई से रिप्रेजेंट करते हैं, ये होता है upper class limit plus lower class limit by 2, या फिर हम कह सकते हैं कि क्लास का जो एवरेज होगा वो आंसर आएगा। लोअर क्लास लिमिट ये होगा, अपर क्लास लिमिट ये होगा, इन दोनों को जोड़ करके 2 से डिवाइड कर देंगे, जो आंसर आएगा वो हमारा एक्स आई होगा। अब एक्स आई का मतलब होता है कि आई के प्लेस पर हम 1 2 3 4 रखते जाएंगे तो हमें x one, x two, x three, x four, x five, x six मिलता जाएगा। तो सबसे पहले जब 1 फाइंड करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा x one is equal to upper class limit कितना है 0.04 और लोअर क्लास लिमिट कितना है 0.00। 0.04 प्लस 0.00 बाई 2। अब आप इसको ऐड करोगे तो आपको मिलेगा 0.04, 0.04 अपान 2। तो एक्स वन कितना आ जाएगा, एक्स वन आ जाएगा आपके पास, देखो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, ये आ जाएगा 0.02। तो एक्स वन मतलब ये हुआ हमारा, इसमें फिल कर देंगे 0.02।
अब हम x2 फाइंड करेंगे। x2 is equal to देखो x2 मतलब देखो ये दूसरे वाले क्लास इंटरवल का, तो यहाँ पर अपर लिमिट है 0.08 प्लस 0.04 अपान 2। अब इनको जब सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 0.12 बाई टू, और डिवाइड करने पे देखो टू सिक्स ट्वेल्व आता है तो ये हो जाएगा 0.06। गलती से इसे 0.6 मत राइट कर देना, कितना आएगा 0.06 आएगा। यहाँ पर इसको राइट कर लेंगे। इतना करने के बाद में स्टूडेंट आपको हर एक क्लास का इसी तरीके से निकालने की कोई भी जरूरत नहीं है। आपको क्या करना है, देखो ये जो दोनों क्लास मार्क गए ना, तो इसमें से इसको माइनस कर दो। मीन्स देखो ये जो 0.06 है इसमें से जब आप माइनस करोगे 0.02 तो आपको रिजल्ट में क्या मिलेगा, देखो आपको रिजल्ट में मिलेगा 0.04। कितना मिलेगा 0.04। यही 0.04 आप इसके आगे ऐड करते चले जाओ। जैसे अभी आप 0.06 में 0.04 ऐड करोगे तो ये हो जाएगा 0.10, ठीक है। अब एक बात और मैं बताता हूँ, कुछ समय के लिए अगर आप भूल जाओ कि 0 पॉइंट लिखा है तो आपके लिए काम और आसान हो जाएगा। कैसे, देखो 0 पॉइंट तो सब में लगाना ही है। जैसे मैं लगा देता हूँ zero point zero point zero point. देखो 2 हुआ, 2 में 4 ऐड करेंगे 6 होगा, 6 में 4 ऐड करेंगे 10 होगा, और फिर अगेन अगर आप 10 में 4 ऐड करोगे तो 14 हो जाएगा, अगेन 4 ऐड करोगे तो 18 हो जाएगा, और अगेन 4 ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा 22 हो जाएगा। तो अब हो गया 0.02, 0.06, 0.10, 0.14, 0.18, 0.22। तो आपको करना क्या होगा कि ऐसे x1 और x2 का निकालने के बाद में उसका डिफरेंस फाइंड कर लेना है, वही डिफरेंस ऐड करते जाना है, बार बार निकालने की जरूरत नहीं है। या फिर आपको जो अच्छा लगे आप वो कर सकते हो। अब देखो क्लास इंटरवल फिल करने के बाद में हमें मल्टीप्लाई करना होगा, तो मल्टीप्लाई पहले हम कर लेंगे, डेसिमल बाद में लगाएंगे। देखो टू फोर जा एट, तो ये हो जाएगा जीरो जीरो एट, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, तो ये हो जाएगा zero five four, nine ten जा नाइन्टी, तो ये हो जाएगा zero nine zero, fourteen two जा ट्वेंटी एट, ये हो जाएगा एटीन फोर जा सेवेंटी टू, ये हो जाएगा ट्वेंटी टू टू जा फोर्टी फोर। अब देखो यहाँ पर डेसिमल के बाद दो दो डिजिट हैं, तो आपको क्या करना है, सबके राइट साइड से दो दो डिजिट छोड़ करके डेसिमल लगा देना है। जैसे यहाँ पर डेसिमल, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है। अब इतना काम आपने कर लिया तो आपका काम बहुत ही आसान हो गया। कैसे, फ्रीक्वेंसी को ऐड कर लीजिए, four nine thirteen, thirteen plus nine twenty two, plus two twenty four, plus four twenty eight और प्लस टू थर्टी। तो जो हमारा फ्रीक्वेंसी आ गया वो कितना आ गया, 30 आ गया। अब हमें ये ऐड करना है summation of F I X I, तो देखो eight plus four twelve plus eight twenty plus two twenty two plus four twenty six, तो यहाँ पर आ गया सिक्स कैरी टू।
Five nine fourteen two sixteen sixteen twenty twenty three twenty seven and twenty nine. दो डिजिट के बाद डेसिमल है तो यहाँ पर भी डेसिमल रहेगा। ये कितना आ गया? 2.96 और ये कितना आ गया? 30 आ गया। ठीक है, तो इतना कर लेने के बाद में here summation of F I is equal to thirty and summation of F I into X I is equal to two point nine six. ठीक है, बाय यूजिंग, आप कौन सा मेथड लगाओगे आपको बताना है, तो by using direct mean method we have, ठीक है, तो जब डायरेक्ट मीन मेथड लगाएँगे तो उसका फार्मूला क्या होता है, देखो मीन, मीन को हम एक्स बार से रिप्रेजेंट करते हैं, इसका फार्मूला होगा summation F I into X I upon summation F I. ठीक है, एफ आई क्या है, फ्रीक्वेंसी है और ये इसका प्रोडक्ट है इन दोनों का, तो इसका हमने निकाल रखा है वो यहाँ पे पुट कर देंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा two point nine six upon thirty. ठीक है, अब देखो आप चाहो तो ओरली कर लो या फिर अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो बिल्कुल सिंपल तरीके से इसको सॉल्व करेंगे। कैसे, यहाँ के डेसिमल को रिमूव करना है तो हंड्रेड हंड्रेड नीचे ऊपर मल्टीप्लाई कर लो, two ninety six upon three thousand कितना हो जाएगा, 3000। और अब आप इसको साधारण तरीके से ऐसे डिवाइड कर लो, 3000 296। अब देखिए छोटा है जाएगा है नहीं तो डेसिमल लगाएँगे, डेसिमल लगाने के बाद यहाँ जीरो बढ़ाएँगे, ये 3000 है, 2960 है, तब भी ये छोटा है, तो यहाँ पर क्या करेंगे एक जीरो बढ़ा लेंगे, तो यहाँ पे भी जीरो बढ़ जाएगा। अब देखिए थ्री नाइन टाइम्स जाएगा, कैसे पता चला, देखो अब ये थ्री नाइन टाइम्स जाएगा कैसे पता चला, थ्री का टेबल पढ़ोगे तो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन होता है, तो यहाँ पर नाइन टाइम्स ले जाएँगे, तो ये हो जाएगा थ्री नाइन जा twenty seven, two six zero zero, decimal लगा हुआ एक जीरो बढ़ जाएगा, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर होगा, ठीक, फिर टू बच जाएगा, सो डेसिमल लगा हुआ एक जीरो और बढ़ेगा तो कितना हो जाएगा, थ्री सिक्स जा एटीन हो जाएगा। बाकी ये आता रहेगा, ऐसे तो हमको ज्यादा सॉल्व करने की जरूरत नहीं, ऑलरेडी हम तीन डिजिट तक सॉल्व कर चुके हैं। अब देखो अगर ये डिजिट फाइव से बड़ा है या फाइव है तो इस वाले में वन ऐड कर देते हैं, यानी जो ये एट है ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइन, यानी आंसर आएगा जीरो पॉइंट जीरो नाइन नाइन, कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो नाइन नाइन। तो फाइनली यहाँ पर हमारा आंसर क्या आएगा, जीरो पॉइंट जीरो नाइन नाइन। अब देखो ये जो जीरो पॉइंट जीरो नाइन नाइन है, लंबा सा मेथड डिवाइड करने के बाद हमारा आंसर आया। हमें कुछ, अ, थोड़ा इजी तरीके से भी करना आना चाहिए, तो आओ उसको भी बताता हूं मैं। अभी आप चाहो तो इसे राइट कर लो, मैं इसे मिटा देता हूं थोड़ी देर के लिए। जैसे अभी हमारे पास आया two point nine six upon thirty, तो थर्टी को आप क्या राइट कर सकते हो, देखो थर्टी को आप राइट कर सकते हो थ्री इंटू टेन, कितना राइट कर सकते हो, थ्री इंटू टेन। अब थ्री से इसको डिवाइड कर लो ओरली, तो देखो थ्री बड़ा है टू छोटा है, डिवीजन जाएगा नहीं, तो क्या करेंगे पहले डेसिमल लगा लेंगे। अब जाएगा थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, टू रिमेन हो जाएगा तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर टू रिमेन हो जाएगा, थ्री सिक्स जा एटीन, और यहाँ पर अभी कितना बचा हुआ है टेन बचा हुआ है डिवीजन में। तो आपको पता है आप किसी भी नंबर में अगर टेन से डिवाइड करते हो तो क्या बढ़ता है, सिर्फ एक डेसिमल आगे बढ़ जाता है लेफ्ट साइड में, तो ये डेसिमल इधर बढ़ेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा zero point zero nine nine, तो ये हो जाएगा zero point zero nine eight six. अब आपको पता ही है कि इसे एक डिजिट ऐड करना है, तो ये हो जाएगा कितना नाइन नाइन, ठीक है। तो आप जिस भी तरीके से चाहो कर सकते हो आंसर। फाइनल आंसर हमारा कितना आया, तो फाइनल हमारा आंसर कितना आया मीन, तो मीन आ गया यहाँ पर zero point zero nine nine. लेकिन आंसर हमें बोला था पीपीएम में करना है, तो यहाँ पर पीपीएम राइट कर देंगे, पीपीएम। और ये आंसर जो होगा वो अप्रॉक्स में होगा, किस में होगा, अप्रॉक्स में, ठीक है। तो ये हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए thank you class.